गुड मॉर्निंग स्टूडेंट्स, इस वीडियो में हम एक्सरसाइज फोर ई को कंप्लीट करेंगे। इसमें हमें रैशनल नंबर्स को डेसिमल एक्सपेंशन में शो करना है। अब इसके लिए हमें कुछ चीज़ें पता होनी चाहिए जो बेसिक्स हैं इस एक्सरसाइज के लिए। तो वो हमें याद रखना है कि जो रैशनल नंबर होते हैं उनको हम दो तरह से डेसिमल्स में कन्वर्ट कर सकते हैं। दो तरह से मतलब फर्स्ट जो होता है वो होता है टर्मिनेटिंग डेसिमल, सेकंड होता है नॉन टर्मिनेटिंग। अब टर्मिनेटिंग और नॉन टर्मिनेटिंग क्या है वो समझते हैं। टर्मिनेटिंग जो होता है उसका मतलब है टर्मिनेट जो हो जाए, मतलब जब हम डिवाइड करते हैं कुछ नंबर्स को तो आपने नोट किया होगा कि आंसर में जैसे 3.8 तो यहाँ तक जो है वो पूरा कैंसिल होने के बाद रिमाइंडर ज़ीरो आ गया, तो इसको तो बोलते हैं टर्मिनेटिंग। और जो नॉन टर्मिनेटिंग होगा उसमें क्या होगा कि रिमाइंडर ज़ीरो आएगा ही नहीं, यहाँ पर आगे आगे चलता जाएगा, ये डिवीज़न जो है कभी ख़त्म नहीं होगी, रिमाइंडर ज़ीरो नहीं आएगा, उसको बोलते हैं नॉन टर्मिनेटिंग। तो दो कैटेगरी आपने सुनी है, एक टर्मिनेटिंग, एक होता है नॉन टर्मिनेटिंग। उसके बाद नॉन टर्मिनेटिंग जो है वो आगे दो कैटेगरी में उसको बांटा जाता है। एक होता है नॉन टर्मिनेटिंग रीअकरिंग। रीअकरिंग का मतलब क्या है कि जो दोबारा एक ही नंबर आता जाए, जैसे आप किसी को डिवाइड कर रहे हो तो यहाँ पे zero point three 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 इस तरह से सेम नंबर जो है वो रिपीट होता रहे, तो उसको बोलते हैं रीअकरिंग। अब रीअकरिंग जो होंगे वो भी रैशनल नंबर में ही गिने जाएंगे जो रीअकरिंग होंगे। और एक होता है नॉन टर्मिनेटिंग नॉन रिकरिंग। अब नॉन टर्मिनेटिंग मतलब टर्मिनेट भी नहीं होते हैं, आगे आगे डिवीज़न कभी ख़त्म नहीं होती है, और नॉन रिकरिंग है और कोई भी नंबर रिपीट नहीं होता है। अलग अलग नंबर जो हैं जैसे zero point one two three five seven nine four इस तरह से जो है सेम कोई पैटर्न जो है वो रिपीट नहीं होता है, उसको बोलते हैं नॉन रिकरिंग। तो चार चीज़ें हमने सुनी है। फर्स्ट दो कैटेगरी थी, टर्मिनेटिंग और नॉन टर्मिनेटिंग। फिर था नॉन टर्मिनेटिंग, आगे दो तरह का है, नॉन रिकरिंग और रिकरिंग। जो लास्ट वाली कैटेगरी है हमारी non terminating non recurring decimal, उनको हम बोलते हैं इर्रेशनल नंबर्स। मतलब ऐसी कंडीशन आएगी हमारे पास जिसमें ना तो वो नंबर टर्मिनेट होगा, मतलब रिमाइंडर ना तो ज़ीरो आएगा, वो आगे आगे डिवीज़न चलती जाएगी, और ना ही उसमें कोई रिपीट होगा पैटर्न, तो उसको हम बोलेंगे इर्रेशनल नंबर। ये पहचान आपने याद रखनी है, आगे कुछ सम्स में इसका इस्तेमाल भी होगा।
अब स्टार्ट करते हैं फर्स्ट सम से। इसमें है convert the following decimal number, sorry convert the following into decimal numbers. अब नीचे जो स्टेटमेंट्स हैं उनको हमें डेसिमल बनाना है। जैसे फर्स्ट सम है हमारा, तो इससे शुरू करते हैं। तो डेसिमल बनाना बिल्कुल आसान है। जो ऊपर वाली स्टेटमेंट होगी उसको आपने अंदर रखना है, डिवाइड, उसको डिवाइड करना है हमें नीचे वाली स्टेटमेंट से। अब फोर की टेबल में फोर थ्री जा ट्वेल्व, तो यहाँ पे ट्वेल्व। अब आगे हमारे पास उतारने के लिए कुछ नहीं है, यहाँ से तो वन आ गया, तो यहाँ पॉइंट लगाना है, यहाँ पे भी पॉइंट लगा देना है। अब ज़ीरो जो है वो अपने आप आती रहेंगी, यहाँ पे ज़ीरो, तो फोर टू जा एट, फिर यहाँ पे टू, फिर से ज़ीरो आएगी ऊपर से एक, ज़ीरो अपने आप आती रहेंगी अब क्योंकि पॉइंट लग चुका है। तो फोर फाइव जा ट्वेंटी, तो ये ज़ीरो। अब जो डेसिमल एक्सपेंशन हो चुकी है हमारी वो हो चुकी है three point two five. Same हमने इनको सॉल्व करना है। इसके नीचे टेन है तो टेन हो तो डिवाइड करने की जरूरत नहीं है, सीधा हम इसको लिख सकते हैं एट पॉइंट थ्री, क्योंकि एक ज़ीरो है तो एक के बाद पॉइंट लगा देंगे। इसको अगर हमें पॉइंट बनाना है तो इसके लिए आपने क्या याद रखना है, जो स्टेटमेंट है उसको आपने इस तरह से लिखना है, सेवन अलग है plus three by five, three by five की आपने डेसिमल बनाने हैं, जो आएगा उसमें सेवन प्लस कर देना है। तो थ्री बाई फाइव के अगर हम बना के देखें तो ये बनेगा थ्री को हमें अंदर रखना है, फाइव से डिवाइड करना है। अब ये छोटा नंबर है तो ज़ीरो पॉइंट, तो यहाँ पे भी पॉइंट लगाएंगे और ज़ीरो आ जाएगा। तो फाइव सिक्स जा थर्टी, तो ये बन गया हमारा ज़ीरो पॉइंट सिक्स। अब सेवन अगर हमें प्लस करना है तो सेवन को हम लिखेंगे seven point zero plus zero point six, तो ये हो जाएगा सेवन पॉइंट सिक्स। इस तरह से आपने इसको सॉल्व करना है। नेक्स्ट जो थ्री सम है वो आपने खुद ट्राई करने हैं। सेकंड सम है हमारा convert the following into decimal. Same question है, बस इसमें जो हमारे डेसिमल बनेंगे वो रिपीटिंग होंगे, नॉन टर्मिनेटिंग भी हो सकते हैं। फर्स्ट वाला जो है टू बाई थ्री, अब इसको अगर हम देखें टू बाई थ्री को, तो टू को अंदर रखेंगे थ्री से, तो ज़ीरो पॉइंट, क्योंकि यहाँ पर जो है वो नंबर छोटा है अंदर, तो ये ट्वेंटी हो जाएगा, तो थ्री सिक्स जा एटीन। अब फिर से आप देखें टू आ जाएगा और पॉइंट लगा हुआ है तो ज़ीरो अपने आप आ जाएगी, थ्री सिक्स जा एटीन। अब आप नोट करें कि ये जो पैटर्न है वो बार बार रिपीट हो रहा है, नहीं रुकेगा आगे आगे, सॉरी यहाँ पे एटीन, तो ये चलता जाएगा। तो क्या रिपीट हो रहा है, zero point six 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 six, तो सेम नंबर रिपीट हो रहा है। जहाँ से रिपीटेशन शुरू होती है तो इसको हम लिखेंगे zero point dash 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 भी लिख सकते हैं आगे, और इसको ऐसे भी लिख सकते हैं ज़ीरो पॉइंट सिक्स और ऊपर लगा दिया जाता है बार। इसका मतलब क्या है, जितने नंबर्स के ऊपर बार लगेगा वो नंबर आगे रिपीट होता रहेगा। ऐसे ही एक और एग्जांपल लेते हैं, जैसे ये आपको खुद ट्राई करना है।
एक और करके देखते हैं, जैसे वन सेवन बाय नाइन, तो इसमें आपको मैंने सिखाया है वन को अलग कर देना है, सेवन बाय नाइन को अलग, इसको लिख देना आपने वन पॉइंट ज़ीरो। अब सेवन बाय नाइन के हमें डेसिमल बनाने हैं तो ये बन जाएगा, सेवन को अंदर रखेंगे, नाइन से ज़ीरो पॉइंट, तो ये बन जाएगा नाइन सेवन जा सिक्सटी थ्री। फिर से यहाँ से सेवन बचेगा, पॉइंट लगा हुआ है तो ज़ीरो आ जाएगा, फिर नाइन सेवन जा सिक्सटी थ्री। तो ये देखिए आप यहाँ पे ये पैटर्न जो है सेम ऐसे ही रिपीट होता जाएगा, सेवन सेवन सेवन। तो यहाँ पे हम लिखेंगे one point zero plus zero point seven और सेवन के ऊपर हम बार लगा देंगे। इसका मतलब सेवन जो है वो बार बार रिपीट हो रहा है। अब जब हम इसको प्लस करते हैं तो यहाँ पे भी एक चीज़ नोट करनी है, इसको रब कर देते हैं एक बार। One point zero plus zero point seven और ऊपर बार। तो अब इसको प्लस कैसे करना है आपने, बिल्कुल इसके पॉइंट जो है वो पॉइंट के नीचे लिखना होता है, चाहे कितने बार इधर हो चाहे कितने इधर हो। इस तरफ है ज़ीरो, इस तरफ है सेवन बार, तो ये प्लस होने पर ये बन जाएगा वन पॉइंट सेवन बार। तो ये आपका आंसर है। नेक्स्ट जो है वो है टू फोर बाई फिफ्टीन, तो हम इसको लिखेंगे two point zero plus four by fifteen. अब फोर बाई फिफ्टीन के डेसिमल बनाएंगे तो फोर को अंदर रखेंगे फिफ्टीन से, तो ज़ीरो पॉइंट यहाँ आ जाएगी ज़ीरो, फिफ्टीन की टेबल में फिफ्टीन टू जा थर्टी, तो यहाँ से बचा हमारे पास टेन, तो ऊपर से आएगी ज़ीरो, फिफ्टीन सिक्स जा नाइन्टी। अब फिर से टेन बच गया, फिर पॉइंट की वजह से ज़ीरो आ जाएगी, फिफ्टीन सिक्स जा नाइन्टी। ऐसे ही ये पैटर्न आगे आगे रिपीट होता रहेगा। और अब हम नोट करें तो यहाँ पे सिक्स रिपीट हो रहा है, टू रिपीट नहीं हो रहा है। तो इसको हम लिखेंगे two point zero plus zero point two और अकेले सिक्स के ऊपर बार आएगा, टू के ऊपर नहीं आएगा, क्योंकि टू जो है वो रिपीट नहीं हो रहा है, सिक्स रिपीट हो रहा है। तो ये आ जाएगा आंसर जो हमारा बनेगा वो बनेगा two point zero sorry two point two six और बार। इस तरह से आपने लिखना है टू पॉइंट टू सिक्स बार। ऐसे आपने इनको सॉल्व करना है। नेक्स्ट जो है आपने खुद ट्राई करके देखने हैं। सेकंड आपने खुद ट्राई करना था, इसका आंसर आपका बनेगा zero point four two eight five seven one. इतना डिवाइड करने के बाद दोबारा से ये स्ट्रक्चर रिपीट होनी शुरू हो जाएगी। तो आपने इस पूरे के ऊपर बार लगाना है सेकंड वाले में, ये खुद ट्राई करना है। फिर आपको ई पार्ट जो है ई पार्ट में आपका आंसर बनेगा seven point zero eight three. यहाँ तक जो है वो चलेगा, आगे थ्री रिपीट होता रहेगा बार बार, तो थ्री को आपने बार लगा देना है थ्री के ऊपर। नेक्स्ट स्टेटमेंट जो एफ है वो जब आप ट्राई करेंगे तो वो बनेगा ज़ीरो पॉइंट वन एट, इसमें वन एट, इस तरह से आपका आंसर रिपीट होएगा, one eight one eight one eight. तो आपने क्या लिखना है ज़ीरो पॉइंट वन एट और इसके ऊपर जो है वो बार लगा देना है। नेक्स्ट जो है थर्ड सम है। थर्ड वाले में हमें सिंपल क्वेश्चन है बिल्कुल, जो शुरू में डेफिनेशन बताई थी उसका यूज़ करना है। Which of the given decimal can be expressed as a rational number. कौन कौन से जो नीचे गिवन नंबर हैं वो रैशनल हैं, तो उसकी एक ही पहचान है कि जो नॉन टर्मिनेटिंग और नॉन रिकरिंग होगा वो नंबर रैशनल नहीं होता है, बाकी सारे रैशनल होते हैं। अब उसकी पहचान मैं आपको बताता हूँ क्या है। जैसे ये फर्स्ट है तो इसमें सेवन पॉइंट थ्री ज़ीरो फाइव है, आगे कुछ भी ना तो डैश लगा हुआ है, कोई डैश नहीं है, कोई ऊपर बार नहीं है, इसका मतलब ये टर्मिनेटिंग है, तो ये भी रैशनल नंबर है। नेक्स्ट वाला जो है वो सेम नंबर रिपीट हो रहा है, टू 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 टू, और सेम नंबर रिपीट हो तो उसको रिकरिंग कहते हैं, तो ये भी रैशनल नंबर है। ध्यान से सुनते रहना है। नेक्स्ट भी जो है वो रैशनल नंबर है क्योंकि टर्मिनेट हुआ है। नेक्स्ट वाले में सेम नंबर रिपीट हो रहा है सेवन, तो ये भी रैशनल नंबर है। नेक्स्ट वाले में थ्री के ऊपर बार है, मतलब थ्री जो है वो रिपीट होगा, तो ये भी रैशनल नंबर है। नेक्स्ट वाला जो है वो रैशनल नंबर नहीं है। क्यों नहीं है? क्योंकि इसमें ना तो ये टर्मिनेटिंग है ना ही ये रीअकरिंग है। आप देखो टर्मिनेट भी नहीं हो रहा है और कोई भी नंबर रिपीट नहीं हो रहा है। आप अगर ध्यान दें किसी के ऊपर बार नहीं है और किसी के ऊपर भी देखो बार नहीं है और ना ही कोई नंबर सेम है इसमें, तो इसको हम बोलेंगे it is not rational number. और नेक्स्ट स्टेटमेंट भी सेम है, जी पार्ट जो है ये भी रैशनल नंबर नहीं है। क्यों नहीं? और एच जो पार्ट है वो होगा रैशनल। क्यों होगा? क्योंकि टर्मिनेटिंग है। तो ध्यान से जो हमें समझना था वो एक चीज़ थी कि जो नंबर ना तो टर्मिनेट हो रहा है, मतलब उसमें डैश भी है, और ना ही कोई नंबर उसमें रिपीट हो, तो उसको हम रैशनल की कैटेगरी में नहीं रखेंगे, वो रैशनल नहीं होता है, बाकी सारे नंबर रैशनल होते हैं। तो इसमें एफ और जी जो है वो रैशनल नहीं है, बाकी सभी नंबर रैशनल हैं। नेक्स्ट है fourth sum, Javed's camera is loaded with new roll of film. मतलब कैमरा के अंदर जो पिक्चर लेने वाला रोल होता है उसके अंदर उसके पास कैपेसिटी है सेवेंटी टू एक्सपोजर्स की, मतलब बहत्तर फोटो जो है एक बार में खींच सकता है। तो during a picnic he took 48 पिक्चर्स, तो 48 पिक्चर हैं, तो उसके बाद जो 48 हैं वो तो उसने खींच ली हैं पिक्चर्स। फिर what part of film is left to be exposed, तो कितना हिस्सा जो है रोल का वो बचा हुआ है उसके पास। Express this as a rational number as well as decimal number. तो हमें क्या करना है, हमें पहले वो पार्ट निकालना है जो बच गया है। तो आप पहले स्टेटमेंट बनाएंगे इसकी, टोटल नंबर ऑफ एक्सपोजर, तो वो आप लिखेंगे 72। फिर आप लिखेंगे picture number of pictures taken, तो वो है 48। फिर आप लिखेंगे number of, number of exposure left, number of exposure left, तो उसमें आप करेंगे 72 माइनस 48, तो ये आपका आंसर बनेगा 24। तो 24 बनने के बाद फिर हमें एक लाइन लिखनी है पार्ट, ये जो यहाँ से है what part of film left to be expose, तो आप लिखेंगे part of the film is left to be exposed. ये लिखने के बाद क्योंकि पोर-, अ, पोर्शन मतलब पार्ट हमें निकालना है, तो हम लिखेंगे जो हमारा आंसर आया था बचा हुआ 24 और उसको डिवाइड करेंगे टोटल से 72 से, तो ये पार्ट जो है वो बचा हुआ है। अब इसको अगर हमें रैशनल नंबर है तो हमें इसको ध्यान देना है कि ये कैंसिल भी हो रहा है, 24 वन जा 24, 24 थ्री जा 72। अगर आपको 24 की टेबल नहीं आती है तो आप जो है इसको 2 पे 3 पे भी कैंसिल करके इसका आंसर निकाल सकते हैं। तो ये बन गया 1/3। ये तो हो गया फर्स्ट आंसर, लेकिन बाद में हमें डेसिमल भी बनाना है इसका। तो 1/3 का अगर आप डेसिमल बनाएंगे तो ये बनेगा कुछ इस तरह से 0 पॉइंट, तो यहाँ हो जाएगा 10, फिर आप 3 3 जा 9 करेंगे और फिर से 1, फिर पॉइंट लगा हुआ है तो 0 आ जाएगा, फिर से 3 3 जा 9, तो ये स्ट्रक्चर रिपीट होता रहेगा। तो इसको हम लिखेंगे 0.3 और इसके ऊपर बार लगा देंगे, इसका मतलब 3 जो है वो बार बार रिपीट हो रहा है। इसके बाद फिफ्थ सम है, फिफ्थ तक ही इस वीडियो में हम करेंगे, नेक्स्ट जो है वो नेक्स्ट वीडियो में करेंगे। In a market the cost of packet of coffee, मतलब कॉफ़ी के पैकेट का कॉस्ट है 240 रुपये। तो फर्स्ट आप स्टेटमेंट बता-, अ, बनाएंगे cost of packet of coffee is equal to 240 rupees. फिर नेक्स्ट हम समझते हैं आगे, one shopkeeper advertise coffee at one by five off, मतलब एक ने क्या किया, एक बटे पाँच या फिर 1/5 जो है वो ऑफ मतलब छूट दे दी अपनी कॉफ़ी पे। अनदर शॉपकीपर वन बाई टेंथ ऑफ, और दूसरे शॉपकीपर ने क्या किया, वन बाई टेंथ जो है वो ऑफ कर दिया। अब which of the two is better to buy, अब किसको जो है वो ख़रीदना चाहिए और क्यों ख़रीदना चाहिए। What is the difference in the price at which they sold, और इनका जो है वो डिफरेंस कितना रहेगा वो भी हमें बताना है। अब हम पहले क्या करेंगे, पहले हम करेंगे कि ये जो ऑफ किया है उसने कितना प्राइस ऑफ किया है, तो वो कैसे निकाला जाता है। टोटल जो है वो हमें पता है 240 है, तो जितना ऑफ किया जाएगा तो इसको हम लिखेंगे first shopkeeper's price. तो वो कैसे आएगा, वन बाई फाइव ऑफ, ऑफ मतलब मल्टीप्लाई टू फोर्टी। तो इसको अगर कैंसिल करते हैं तो फाइव फोर जा ट्वेंटी एंड फाइव एट जा फोर्टी, फिर जो है फोर्टी एट रुपीज़, तो ये बन जाएगा फोर्टी एट रुपीज़। अब ये जो है प्राइस है जो ऑफ किया गया, मतलब छूट दी गई है, फर्स्ट वाले ने जो छूट दी है वो है फोर्टी एट, तो इसको हम साइड में लिख लेते हैं फोर्टी एट रुपीज़। नेक्स्ट वाले ने कितनी छूट दी है, वन बाई टेंथ, तो वन बाई टेंथ को अगर हम सॉल्व करते हैं तो आप लिखेंगे one by ten of two forty. अब ऑफ का मतलब होता है मल्टीप्लाई, तो इसको हम ऑफ को नेक्स्ट स्टेप में मल्टीप्लाई में चेंज कर देंगे, वन जीरो से वन जीरो कैंसिल, तो इसने छूट दी है वो ट्वेंटी फोर रुपीज़ की। अब किसने ज़्यादा छूट दी है, ज़्यादा छूट दी है फोर्टी एट वाले ने, मतलब फर्स्ट शॉपकीपर ने। तो आप जो है इसका आंसर क्या देंगे, which of these two, which of the two is better to buy, मतलब किसको खरीदना अच्छा रहेगा, तो जिसकी ज़्यादा छूट है उसी को खरीदना अच्छा रहेगा। तो आंसर हम लिखेंगे one by five is better because the discount is more. क्या लिखेंगे, one, one by five is better because the discount is more. अब बाद में हमसे एक और क्वेश्चन पूछा गया है, what is the difference in the price at which they sold. तो दोनों के प्राइस में क्या डिफरेंस है। अब एक ने छूट दी है फोर्टी एट रुपीज़ की और एक ने छूट दी है ट्वेंटी फोर रुपीज़ की, तो इनका डिफरेंस हम निकालेंगे तो डिफरेंस हमारे पास आएगा ट्वेंटी फोर, तो चौबीस रुपये का उन दोनों के प्राइस में अंतर रहेगा।